देखी BIOS का मतलब होता है Basic Input Output System अब जब आपका BIOS खुलता है तो BIOS ना तो hardware होता है ना तो software होता है ठीक है इसे Basic Input Output System होता है जब आपका system format हो रहा होता है तो उस समय आपका पूरा BIOS खुलता है ठीक है अब ये post क्या होता है सबसे बड़ा सवाल post को लेकर के है तो post का मतलब होता है power on self test जब भी आपका system start होगा जब भी आप system को start या restart करेंगे तो उस समय क्या होता है several times जैसे आएगी screen फिर grab हो जाएगी फिर grab हो जाएगी कई बार ऐसा होता है ठीक है जब भी start करेंगे तो ऐसा होगा तो जब ये होगा तो इसका मतलब ये है कि जो भी peripherals लगाएगे है अब peripheral का मतलब क्यों होता है कि जो आपका keyboard है या जो mouse है वो कहीन जाकर के port में plug-eating होता है तो वो जो keyboard है mouse है या जो भी peripheral devices लगाएगी है वो सारी सही से काम कर रही है या नहीं कर रही है यह आपको message display होता है आपके screen पर और इसलिए इसे कहते हैं power on self test यह खुद ही computer आपका test करता है कि आपके सारे चीजे सही से काप कर रही है या नहीं कर रही है कहीं कोई दिक्कत होगी तो आपके screen पर message display हो जाता है इसी को post बोलते हैं ठीक है? post clear हो गया न?